नमस्कार, आपका स्वागत है Raaznama Tv पे, मैं पूनम आपके साथ। झारखंड के पूर्व सीएम हेमंत सोरेन की याचिका पर रांची हाईकोर्ट में आज सुनवाई हुई। कोर्ट ने ईडी को एक बार में अपनी बात रखने को कहा है। इस मामले में अगली सुनवाई अब 27 फरवरी को होगी। हेमंत सोरेन की ओर से सुप्रीम कोर्ट के सीनियर एडवोकेट कपिल सिब्बल, झारखंड के महाअधिवक्ता राजीव रंजन और अधिवक्ता पीयूष चित्रेश ने पक्ष रखा। वह ईडी की ओर से additional solicitor general S V Raju, अधिवक्ता ए के दास ने पैरवी की। जस्टिस चंद्रशेखर की अध्यक्षता वाली खंडपीठ में मामले की सुनवाई हुई। सुनवाई के बाद हेमंत सोरेन की ओर से दाखिल क्रिमिनल रिट याचिका और संशोधन पिटीशन पर जवाब दाखिल करने के लिए अदालत ने ईडी को दो हफ्ते का समय दिया। पूर्व सीएम ने ईडी की गिरफ्तारी के खिलाफ क्रिमिनल और हस्तक्षेप याचिका दायर की है। आज ही हेमंत सोरेन की ईडी रिमांड भी खत्म हो रही है। इससे पहले 5 फरवरी को पूर्व सीएम की याचिका पर हाईकोर्ट में सुनवाई हुई थी, जहां अदालत ने ईडी को अपना जवाब दाखिल करने को कहा था। इसके लिए ईडी को 9 फरवरी तक का वक्त मिला था। हेमंत सोरेन की ओर से सुप्रीम कोर्ट के सीनियर एडवोकेट कपिल सिब्बल पक्ष रखेंगे, जबकि ईडी की ओर से सीनियर एडवोकेट अमित कुमार दास पेश होंगे। याचिका की सुनवाई जस्टिस एस चंद्रशेखर और जस्टिस अरुण कुमार राय की खंडपीठ में होगी। हेमंत सोरेन की गिरफ्तारी के दिन ही सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर की गई थी। कपिल सिब्बल और अभिषेक मनु सिंघवी ने मुख्य न्यायाधीश डी वाई चंद्रचूड़ की अगुवाई वाली पीठ के समक्ष इस मामले की तत्काल सुनवाई करने की अपील की। सीजेआई ने 2 फरवरी को मामले की सुनवाई करने की बात कही। इस दिन justice Khanna, justice M M Sundresh और जस्टिस बेला त्रिवेदी की पीठ में मामले की सुनवाई हुई। जब सुप्रीम कोर्ट में याचिका दी गई तब सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता ने कहा कि हेमंत सोरेन की ओर से झारखंड हाईकोर्ट में भी ऐसी याचिका दाखिल की गई। इस पर सिब्बल ने कहा कि हाईकोर्ट से याचिका वापस ली जा रही है। उन्होंने कहा कि अदालत को prevention of money laundering act की धारा 19 की समीक्षा करनी होगी। इस पर सुप्रीम कोर्ट ने हेमंत सोरेन की याचिका को सुनने से मना करते हुए उन्हें हाईकोर्ट जाने को कहा। इससे पहले 1 फरवरी को झारखंड हाईकोर्ट में सुनवाई हुई, जहां हेमंत सोरेन की ओर से याचिका वापस लेने की बात कही गई, जिस पर हाईकोर्ट ने मना कर दिया। 5 फरवरी को अगली सुनवाई निर्धारित की। 5 फरवरी को acting chief justice S Chandrashekhar और जस्टिस अरुण कुमार राय की खंडपीठ ने सुना।
इस दौरान ईडी की ओर से अधिवक्ता अमित कुमार दास ने कहा कि प्रार्थी की हस्तक्षेप याचिका के माध्यम से नए तथ्य आने के बाद उन्हें जवाब दायर करने के लिए समय दिया जाएगा, जिसे खंडपीठ ने स्वीकार करते हुए 9 फरवरी तक का समय दिया। वहीं सुनवाई के लिए 12 फरवरी की तारीख रखी है। इसी के साथ बने रहे Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।